फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का देश के नंबर टेक प्लेटफॉर्म पे, जिसका नाम है physics वाला। नाइन्थ स्टैंडर्ड नाइन्थ स्टैंडर्ड की अगर आपने बुक देखी है स्टेट बोर्ड के उठा के, तो उसमें सबसे पहले चैप्टर है लॉज ऑफ मोशन, वो हमने पढ़ लिया। उसके बाद है वर्क एंड एनर्जी, वो भी हमने यूट्यूब पे पूरा पढ़ा दिया। उसके बाद था करंट इलेक्ट्रिसिटी, जो कि आपका बहुत फेवरेट था, वो भी हमारा हो चुका है। बहुत सारे पार्ट बनाए हैं, फाइव फाइव पार्ट्स में आपको चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, बहुत ज्यादा डिटेल में। रजिस्टर सीरीज में क्या होता है, पैरेलल में क्या होता है, सभी चीजें हम हमने आपको बताई है, बहुत डिटेल में बताई है। उसके बाद एक नया चैप्टर आपके सामने, और वो है reflection of light. तो भैया फाइनली light आ गया है, और light के बारे में हम पूरी जानकारी यहाँ पे आपको बताने वाले हर एक कंसेप्ट को बहुत डीपली समझेंगे, ताकि जो बच्चे नाइन्थ में है लेकिन सपना देख रहे हैं नीट का, सपना देख रहे हैं जेडब्ल्यू का, तो उसको भी बहुत फायदा इस लेक्चर के माध्यम से होने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं। REFLECTION of light बहुत बढ़िया कंसेप्ट है। जितना मजा आपको कोई एक्शन थ्रिलर मूवी देखने के बाद भी नहीं आएगा, उससे ज्यादा मजा आपको इस लेक्चर में आने वाला है, इसकी मैं गारंटी देता हूं। चलिए, तो आज कौन कौन से टॉपिक हम कवर कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है अपना what is light. तो light के बारे में तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन light है क्या, what is light, ये हम पूरा कंसेप्ट समझेंगे कि light होता क्या है, है ना। बहुत ज्यादा अलग अलग थ्योरीज है light के बारे में, उसके बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद मिरर क्या होता है, मिरर क्या होता है और Types Of Mirror, mirror के कौन कौन से टाइप्स होते हैं, plane mirror, concave mirror, convex mirror, सभी के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहला टॉपिक आज, आज के लेक्चर का वो है what is light. तो देखिए, सबसे पहले न्यूटन सर ने हमको बताया था कि light पार्टिकल है। न्यूटन सर ने सबसे पहले हमको बताया कि light भैया पार्टिकल है। light क्या है, कॉर्पुस्कल है। Light is corpuscles. Light क्या है, कॉर्पुस्कल्स है। कॉर्पुस्कल्स मतलब क्या, light ये छोटे छोटे पार्टिकल्स है। light एक ऐसा इलास्टिक पार्टिकल से बनाया हुआ है, मतलब light जैसा कोई सब्सटेंस होता है उसका सबसे छोटा पार्टिकल होता है, उसको हम एटम बोलते हैं, ठीक है ना। एटम के भी अंदर सब एटम पार्टिकल पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन light भी किससे बना हुआ है, पार्टिकल से बना, बना हुआ है। ऐसा किसने बोला सबसे पहले, न्यूटन सर ने बताया अपने को। न्यूटन सर ने बोला कि कॉर्पुस्कल से बनता है light, हाँ हमने मान लिया। तो जो कॉर्पुस्कल है, इन्होंने बोला कि ये परफेक्ट परफेक्टली इलास्टिक पार्टिकल है। मतलब न्यूटन सर ने जब ये बताया कि देखो रिफ्लेक्शन होता है light का, तो न्यूटन सर ने कैसे बताया अपने को, न्यूटन सर ने बोला कि देखिए यहाँ पे अगर कोई वॉल है और यहाँ पे अगर कोई पार्टिकल है, यहाँ पे अगर कोई पार्टिकल है, तो ये पार्टिकल यहाँ पे जाके कोलाइड होगा और ये जो कोलिजन है भैया परफेक्टली इलास्टिक होगा। परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन मतलब क्या, देखिए हमने कोई टेनिस का बॉल लिया, उसके बाद में हम उसको वॉल के ऊपर फेंक रहे हैं, तो क्या होता है, टेनिस का बॉल परफेक्ट इलास्टिक बॉडी नहीं है, इसलिए क्या होता है, हम एनर्जी का लॉस होता है और थोड़ा जैसे अगर आपने क्रिकेट देखते हो तो जो वहाँ पे जो बॉल होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो हर बार वो इतना ज्यादा बाउंस नहीं होता। अगर आप पहली बार प्रैक्टिस करोगे उस बॉल से, क्रिकेट के बॉल से, थोड़ा सा लकड़ी से बना हुआ होता है वो बॉल, <clears throat> अगर आप उससे प्रैक्टिस करोगे तो आपके जैसे वो बाउंस नहीं होगा। क्यों नहीं बाउंस होगा? क्योंकि वो इतना हार्ड है, वो कोई परफेक्ट इलास्टिक बॉडी नहीं है, तो आप जो उसको फेंकते हो तो बाउंस उतना ज्यादा नहीं करता, ठीक है। तो वहाँ पे एनर्जी का लॉस होता है क्योंकि वो भारी भरकम होता है। लेकिन जो टेनिस का बॉल है उसमें ज्यादा बाउंस होगा in compare to the ball in ball that we use in cricket. समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एनर्जी का लॉस हो रहा है। तो जो परफेक्टली इलास्टिक बॉडी होती है उसमें एनर्जी का लॉस नहीं होता। वहाँ पे क्या होता है कि ये बॉडी अगर यहाँ पे जाके कोलाइड होती है तो उसके बाद अगर वो वापस आती है, उसके बाद अगर वो वापस आती है बॉडी तो क्या होगा, एनर्जी का लॉस नहीं होगा, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होगा और बॉडी बाउंस होकर के यहाँ से वापस आएगी। तो ये होता है कॉर्पुस्कल का कंसेप्ट। तो न्यूटन सर ने रिफ्लेक्शन के, light के रिफ्लेक्शन को कॉर्पुस्कल की थ्योरी से हमने को समझाया। तो सबसे पहले यही महाशय थे, यही महानुभाव थे जिन्होंने आपको यह बताया कि देखो light पार्टिकल है भैया। उसके बाद में क्रिश्चियन यूजिन आए, ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। उसके बाद में क्रिश्चियन यूजिन आए तो यूजिन ने बताया कि नहीं नहीं light एक वेव है। लेकिन उस टाइम पे न्यूटन सर का प्रभाव इतना ज्यादा था कि क्रिश्चियन यूजिन की थ्योरी को कोई मानने के लिए तैयार ही नहीं था। क्रिश्चियन यूजिन की जो थ्योरी है भैया वो सौ साल तक वही पड़ी रही, किसी ने उसको देखा तक नहीं। उसके बाद, उसके बाद लोगों ने उसको मानना शुरू किया, उन्होंने बोला कि नहीं नहीं light वेव नेचर भी होता है। लेकिन फाइनली एक बड़े जायंट ने, physics के एक जायंट ने भाई सबसे पहले, सब, सबसे लास्ट में उन्होंने बताया कि ये जो light होता है वो किससे बनता है, फोटोन से बनता है। light का जो छोटा सा पार्टिकल है वो फोटोन है। फोटोन क्या है? फोटोन ये एनर्जी का बंडल है, क्वांटा, ठीक है ना। मतलब light बनता है फोटोन से और फोटोन क्या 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 कैरी करता है, फोटोन, फोटोन कैरी करता है क्वांटा ऑफ एनर्जी, मतलब छोटा सा बंडल ऑफ एनर्जी कैरी करता है कौन, फोटोन कैरी करता है। सबसे देखिए अगर अब मुझे एनर्जी का, जैसे मुझे पैसे अगर किसी को देने हैं या फिर लेने हैं तो इंडिया में सबसे छोटा यूनिट जो है वो है वन रुपीज, उससे कम या फिर उससे ज्यादा, उससे ज्यादा हो सकता है लेकिन उसके मल्टीपल में ज्यादा होगा। समझ में आ रही बात आपको? तो अगर कंडीशन ये रखी जाए कि अगर आपको पैसे देने हैं तो एक के मल्टीपल में देने होंगे, ठीक है ना, तो उसको मल्टीप्लाई करना होगा आपको वन से, टेन से, ट्वेंटी से, थर्टी से, मतलब उसको आपको होल नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा। इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन, इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन। मतलब भैया अगर एनर्जी देनी है तो एक फोटोन दो, दो फोटोन दो, ताकि आपको one quanta, two quanta, three quanta, four quanta energy आपको मिल सके। इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन। मतलब एनर्जी लेनी है तो कब छो-, सबसे छोटा जो यूनिट होगा वो क्वांटा होगा। सबसे छोटा यूनिट क्या होगा, एक फोटोन के अंदर क्वांटा इतनी एनर्जी होगी। तो एनर्जी का सबसे छोटा यूनिट, एनर्जी की जो करेंसी होती है उसको तुम क्वांटा बोल सकते हो, उसको तुम फोटोन बोल सकते हो। तो आइंस्टाइन ने सबसे लास्ट में एक मोहर लगा जिसके ऊपर कि देखिए light फोटोन से बनता है और फोटोन ये जो है वो एनर्जी करेंसी कैरियर है। मतलब जो एनर्जी का सबसे छोटा यूनिट होता है क्वांटा, वो कैरी कौन करता है? फोटोन कैरी करता है। तो सबसे पहले न्यूटन सर ने बताया कि light पार्टिकल है, उसके बाद में यूजिन ने बताया, क्या बताया? उसने बताया कि देखो ये तो वेव है, और फाइनली आइंस्टाइन ने बताया कि ये फोटोन है, पार्टिकल ही है। तो light के दोनों नेचर है, light का वेव नेचर भी होता है, light का पार्टिकल नेचर भी होता है। इसकी एक बहुत बड़ी एक थ्योरी है, उसको भी समझेंगे। स्ट्रेटेजी वीडियो जब हम बनाएँगे तो उसमें आपको मैं ये पार्टिकल और वेव नेचर का क्या रिलेशन होता है ये भी आपको मैं क्लियरली वहाँ पे समझाऊँगा। तो देखिए कॉर्पुस, कॉर्पुस्कल की थ्योरी आई, देन यूजिन की थ्योरी आई, और लास्ट में किसकी थ्योरी आई? लास्ट में आई आइंस्टाइन की थ्योरी। तो ये हो गया light के बारे में। अब अगर हम, ये तो हो गया मैंने पार्टिकल, कॉर्पुस्कल और फोटोन के बारे में बताया आपको। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ वेव के बारे में। तो light एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब क्या होता है? देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब होता है कि इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और इसमें मैग्नेटिक फील्ड भी है। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और इसमें मैग्नेटिक फील्ड भी है। क्या है इसके अंदर? इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, और ये दोनों ही फील्ड कैसे रहते, कैसे रहते हैं एक दूसरे को परपेंडिकुलर। मतलब अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वर्टिकल प्लेन में वाइब्रेट हो रहा है तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में वाइब्रेट करेगा। जैसे आप एग्जांपल देखो, जैसे एक जो वेव है वो ऐसी ट्रैवल हो रही है किसमें? वर्टिकल प्लेन में, देखो इस प्रकार से, तो जो दूसरी वेव है वो ऐसी ट्रैवल होंगी। समझ में आ रहा है? एक हॉरिजॉन्टल प्लेन में और एक वर्टिकल प्लेन में। समझ में आ रहा है आपको? वन और टू अगर ये साथ में चल रहा है तो ऐसा चलेगा भैया, कैसा? ऐसा। समझ में आ रहा है? एक वर्टिकल प्लेन में एक हॉरिजॉन्टल प्लेन में ऐसा चल रहा है, तो दोनों अगर साथ में चल रहे हैं तो ऐसा चलेगा वो, ठीक है ना? इस प्रकार से एक ऐसा जा रहा है, एक ऐसा जा रहा है, दोनों साथ में चलेंगे तो ऐसा चलेगा। तो ये दोनों जो प्लेन होते हैं, इन दोनों परपेंडिकुलर प्लेन में एक में वाइब्रेट होता है इलेक्ट्रिक फील्ड और एक में वाइब्रेट होता है मैग्नेटिक फील्ड। तो ये दोनों मिला के क्या बनाते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बनाते हैं। तो light क्या है? एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी है। दोनों नेचर light के, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी है और पार्टिकल नेचर भी है। ये है light के बारे में। और ये जो रेडिएशंस होते हैं, हम किसको light मानते हैं? हम जिसको देख सकते हैं उसको हम light मानते हैं, लेकिन सब क्या है? रेडिएशंस है। अगर हम एक्सरे से बात, एक्सरे से शुरुआत करें तो एक्सरे, गामा रे, उसके बाद में अल्ट्रावायलेट रेज, इंफ्रारेड रेज, उसके बाद में विजिबल लाइट, उसके बाद में रेडियो वेव, ये सभी रेडिएशंस है। ये सभी क्या है? रेडिएशन। उसमें से 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर की रेंज में जो वेवलेंथ होती है वो हमें दिखती है, उसको बोलते हैं हम विजिबल लाइट। समझ में आ रहा है आपको? तो ये है light के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन। अब, अब हम बात करेंगे What is mean by reflection of light, which are the different types of reflection of light. अगर देखिए <clears throat> यहां से अगर कोई लाइट वेव जा रही है और अगर किसी सरफेस के ऊपर वो कोलाइड होती है तो वहां से वो रिफ्लेक्ट होकर के, बाउंस बैक होकर के उसी मीडियम में वापस आएगी। तो ये जो फिनोमेनन है इसको बोला जाता है reflection of light. चलिए लिख लीजिए इसको, इसको मैं आपको लिख के देता हूं। <clears throat> When a ray of light, when a ray of light, when a ray of light, when a ray of light bounces, bounces from a surface, from a surface, from surface of an, of an opaque object, opaque object, opaque object, opaque object and return, and return, return to the same medium, returns to the same medium, return to the same medium, return to the same medium is called, is called reflection of light, is called reflection of light, reflection of light. क्या हो रहा है? light जा रही है, light के सरफेस के ऊपर कोलाइड हो रही है, वहां से बाउंस बैक हो रही है और बाउंस बैक होकर के उसी मीडियम में वापस आ रही है, तो इसको बोला जाएगा भाई ये reflection, reflection of light. When a ray of light bounces from a surface of an opaque object, कोई ओपेक ऑब्जेक्ट है, वहां पे जाएगा light, उसके ऊपर कोलाइड होगा, वहां से वापस आएगा सेम मीडियम में, रिटर्न आएगा, तो उसी फेनोमेनन को बोला जाएगा reflection of light. तो मैंने आपको बताया कि light क्या है और उसके बाद बताया मैंने reflection of light क्या है। अब हम आगे बढ़ते हैं, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, चलिए अब हम बात करेंगे कि मिरर क्या होता है, ये मिरर होता क्या है, ठीक है ना। अब देखिए हमने ग्लास, ग्लास ही हम क्या बनाते हैं, मिरर बनाते हैं, लेकिन ग्लास कैसा है, ग्लास में light पूरा का पूरा क्या होता है, ट्रांसमिट होता है। बहुत बार आपने ऐसा देखा होगा किसी मॉल में कोई ग्लास लगा हुआ है, बहुत बार ऐसा होता है कि हम उसको ग्लास को देखते नहीं है और उसको जाके एक, उसको जाकर के हम कोलाइड हो जाते हैं, अपना जो सर है वो ग्लास को लग जाता है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि ऑब्जेक्ट हमें तब दिखता है जब उसके ऊपर light पड़ के अपनी आंखों में जाता है। अगर light उसके ऊपर पड़ के रिफ्लेक्ट हुआ नहीं और अपने आंखों में गया नहीं तो ऑब्जेक्ट अपने को दिखेगा नहीं। देखिए जैसे कोई फैन चल रहा है, उस फैन के जो ब्लेड्स है अगर वो रुका हुआ है तो हमें हर एक ब्लेड यूनिफॉर्म तरीके से दिखेगा, लेकिन जब वो ऑन होता है तो होता क्या है, वहां पे light क्या हो रही है, ट्रांसमिट हो रही है, हर जगह से क्या हो रही है, light ट्रांसमिट हो रही है, तो उसके जो ब्लेड्स होते हैं अपने को ब्लर दिखने लगते हैं। ऐसा ही होता है, मतलब light अगर कंप्लीटली ट्रांसमिट हो रही है किसी मीडियम से तो वो मीडियम अपने को दिखना क्या हो जाता है, बंद हो जाता है, उसके बस अपने को बॉर्डर दिखते हैं।
तो यही होता है ग्लास के केस में। लेकिन जो मिरर बनाया जाता है वो किसे बनाया जाता है? ग्लास से ही मिरर बनाया जाता है। कैसे बनाया जाता है? ग्लास तो ट्रांसमिट करता है light को। तो होता क्या है देखिए, हमको लेना है एक ग्लास, हमको लेना है एक ग्लास और ग्लास के दूसरे सरफेस के ऊपर फर्स्ट जो सरफेस है उसको बनाना है मिरर, तो उसके पीछे वाले जो सरफेस है वहां पे हमको पॉलिश सरफेस, कोई अपने को शाइनी सब्सटेंस लेना है, उस शाइनी सब्सटेंस की पॉलिश हमको इस ग्लास के पीछे की तरफ लगानी है, ठीक है ना, ताकि सामने वाला जो पार्ट है वो क्या बने, मिरर बने। तो हमने क्या किया, पॉलिश कोई सब्सटेंस लिया, शाइनी कोई सब्सटेंस लिया। कौन सा सब्सटेंस लिया हमने, सिल्वर या फिर एल्यूमिनियम। सिल्वर या फिर एल्यूमिनियम, ऐसे महंगे सब्सटेंस, शाइनी सब्सटेंस का कोटिंग हमने इस ग्लास के दूसरे एंड पे कर दिया ताकि उसके ऊपर जो light पड़ रहा है वो रिफ्लेक्ट हो जाए। अब हमने एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम एंड सिल्वर का कोटिंग तो करवा दिया, शाइनी सब्सटेंस का कोटिंग तो करवा दिया ग्लास के दूसरे एंड के ऊपर, लेकिन इस शाइनी सब्सटेंस को पॉलिश करवाने के बाद इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, इसकी लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके ऊपर हम लीड ऑक्साइड की लेयर भी चढ़ा देते हैं और तब बनता है अपना मिरर, तब बनता है अपना मिरर। देखिए, we need a polish surface for reflecting light. अगर, अगर आपको light को मैक्सिमम तरीके से रिफ्लेक्ट करना है तो आपको क्या लेना पड़ेगा, पॉलिश सरफेस लेना पड़ेगा। देखिए, अगर आप खुद को मिरर में देखो आपको एकदम आपकी क्लियर इमेज दिखाई देगी। अब देखिए, अगर आप खुद को किसी स्टील की प्लेट में देखते हो तब भी आपको बहुत, मतलब ऑलमोस्ट एक क्लियर इमेज आपको दिखाई देगी, मिरर की तरह नहीं, लेकिन आपको ऑलमोस्ट एक अच्छी इमेज आपको दिखाई देने वाली है वहां पे। तो बात यह है, बात यह है कि अपने को एक पॉलिश सरफेस चाहिए। जैसे स्टील की प्लेट है तो पॉलिश सरफेस है, वहां से light रिफ्लेक्ट हो रही है, जहां से मैक्सिमम light रिफ्लेक्ट होगी तो वहां पे अपने को अपनी इमेज दिखेगी। तो आप बोलोगे सर हमारे घर की दीवारें भी बहुत ज्यादा प्लेन है, हमारे घर के जो डोर है वो भी ज्यादा प्लेन है, लेकिन वो जो सरफेस है वो रफ सरफेसेस है light के पर्सपेक्टिव से। light के कंपैरिजन में light जिस तरीके से उसको देख रहा है उसके कंपैरिजन कैसा है, वो बहुत ज्यादा रफ सरफेस हो गया। वहां पे जो रिफ्लेक्शन होगा वहां से आपकी इमेज क्लियर नहीं दिखने वाली। आपको चाहिए सिल्वर एल्यूमिनियम की तरह बहुत ज्यादा पॉलिश सरफेस। अगर कोई स्टील की प्लेट है वहां पे आपको आपकी इमेज दिखेगी, अगर कोई ग्लास है, अगर कोई मिरर है तो उसमें आपको आपकी इमेज परफेक्ट दिखेगी, क्योंकि वहां पे 99% लाइट क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है। तो ऐसा ही अपने कोई मटेरियल बनाना था, ऐसा ही हमको कोई मटेरियल बनाना था, तो हमने क्या किया, ग्लास लिया। ग्लास एकदम light को ट्रांसमिट कर रहा था, लेकिन हमें तो light को रिफ्लेक्ट करवाना था। तो हमने क्या किया, हमने एक शाइनी सब्सटेंस लिया, हमने एल्यूमिनियम लिया, हमने सिल्वर लिया और सिल्वर का कोटिंग, एल्यूमिनियम का कोटिंग हमने इस ग्लास के दूसरे एंड पे करवा दिया। अब क्या होगा, यहाँ पे आने वाला जो light है वो 100% रिफ्लेक्ट होगा। अगर ये light रिफ्लेक्ट हो रहा है तो ये बन जाएगा मिरर। बस आपको करना ये है कि एल्यूमिनियम और सिल्वर की लेयर बनाने के बाद उस लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए हम उसके ऊपर लीड ऑक्साइड की लेयर लगाते हैं, ताकि क्या हो जाए, ताकि ये जो सिल्वर और एल्यूमिनियम की कोटिंग है वो एज इट इज बनी रहे सालों साल। तो ये बनता है आपका मिरर। ऐसी कंडीशन, ऐसे प्रोसेस अप्लाई करने के बाद आपका मिरर बनेगा। यही यहाँ पे लिया हुआ है। We need polished surface for reflecting light. This is because polished surfaces absorb less light and so maximum light re-, get reflected. अगर आप पॉलिश सरफेस लेते हो तो मैक्सिमम light क्या होगा, यहाँ पे रिफ्लेक्ट होने वाला है। Then in scientific language, scientific language में क्या बोला जाएगा आप देखिए जरा, यहाँ पे बोला जाएगा a surface which reflects light and creates clear image is called mirror. ऐसा सरफेस जो light को क्या करेगा, मैक्सिमम light को रिफ्लेक्ट करेगा और क्लियर इमेज बनाएगा, उसी को मिरर बोला जाएगा। क्या बोला गया फिर से एक बार देखिए, surface which reflects light and creates clear image is called a mirror. आ रहा है समझ में? जो light को 100% रिफ्लेक्ट कर रहा है और क्लियर इमेज बना रहा है उसी को क्या बोला जाएगा, मिरर बोला जाएगा। अब mirror is a reflecting surface. Mirror क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। लेकिन बाकी सारे सरफेस के कंपैरिजन में मिरर थोड़ा अलग है, क्योंकि मिरर में जो रिफ्लेक्शन हो रहा है वो मैक्सिमम रिफ्लेक्शन हो रहा है, वहाँ पे light बहुत कम एब्सॉर्ब हो रही है। लेकिन बाकी जो सरफेस है जहाँ से आपको light नहीं, जहाँ पे आपको इमेज नहीं दिख रही, मैं बोलता हूँ कि ये मेरे सामने वॉल है तो मेरी इमेज यहाँ पे क्यों नहीं दिख रही है, तो पॉलिश करो उसको, वहाँ पे भी आपको आपकी इमेज नजर आएगी, वो भी मिरर बनेगा। तो बात यह है बहुत ज्यादा पॉलिश सरफेस चाहिए जो कि light को एब्सॉर्ब ही ना करे और light को मैक्सिमम रिफ्लेक्ट करे। अगर वो ऐसा करता है तो उसको मिरर बोला जाएगा। चलिए अगला पार्ट देखते हैं, अगला पार्ट देखते हैं। अब ये प्लेन मिरर, मिरर के जो Types है तो उसमें सबसे पहले आता है प्लेन मिरर, जो हम अपने घर में यूज करते हैं, अलमारी में लगाते हैं, जहाँ पे वार्डरोब होता है वहाँ पे अपना मिरर होता है, वहाँ पे हम अपनी इमेज देखते हैं, वहाँ पे लोग मेकअप करते हैं। तो ये सबसे पहला मिरर है, प्लेन मिरर बहुत काम का है अपना, ठीक है। चलिए इसके बारे में जानते हैं। A mirror is made up by coating the black surface of the flat and smooth glass piece with a reflecting film of aluminum silver. To protect this reflecting film and to make the side opaque, another coat of substance like lead oxide is given over it. तो प्लेन मिरर आपको बनाना है तो करना क्या होगा, आपको करना यही होगा, आपको लेना है पहले ग्लास, ग्लास लेना है आपको, आपको पता है ग्लास में 100% light क्या हो रहा है, ट्रांसमिट हो रहा है, बहुत कम light रिफ्लेक्ट हो रहा है। बहुत बार ऐसा होता है कि उसके बॉर्डर अगर है, किसी ने अगर चश्मा लगाया है तो बहुत बार चश्मा भी नहीं दिखता, अगर किसी के चश्मे को बॉर्डर है तो बॉर्डर दिखते हैं। समझ में आ रही बात आपको? क्योंकि ये पार्ट क्या हो गया ओपेक, और ये पार्ट क्या हो गया मैक्सिमम light यहाँ पे क्या हो रहा है, ट्रांसमिट हो रहा है, तो वहाँ पे वो ग्लास अपने को दिखेगा नहीं, बॉर्डर अपने को दिखेगी। तो फिर आप बोलोगे सर आपने चश्मा लगाया कि नहीं लगाया? देख लो भाई चश्मा लगाया है, <laughs> light यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रही है, तो चश्मा यहाँ पे मैंने लगाया है। तो यहाँ पे देखिए ये ग्लास है, ग्लास लिया आपने, हाँ सर ले लिया ग्लास। तो करना क्या है, एक पार्ट पॉली सरफेस लेना है, पॉली सरफेस लगाना है, शाइनी सब्सटेंस लेना है आपको, शाइनी सब्सटेंस, शाइनी सब्सटेंस को उसको एक साइड में लगाना है, शाइनी सब्सटेंस को एक साइड में लगाया, उसके बाद उसके ऊपर लीड की, लीड ऑक्साइड की कोटिंग कर दो, हो गया आपका मिरर तैयार। अरे बात समझ में, मिरर की एक साइड में क्या लगाया आपने, सिल्वर या फिर एल्यूमिनियम का कोटिंग लगाया और उसके ऊपर लीड ऑक्साइड के आपने कोटिंग करवा दी, तो ये बन गया आपका प्लेन मिरर। प्लेन मिरर में हिसाब ये है कि प्लेन मिरर कहीं पे भी कर्व नहीं होता। अपने गाड़ी में जो मिरर लगाया हुआ है साइड मिरर, वो कॉन्वेक्स होता है, उसका जो पार्ट होता है ना रिफ्लेक्टिंग, वो ऐसा बाहर आया हुआ होता है। और अगर आप अपने स्पून को देखोगे तो स्पून भी मिरर की तरह काम करता है। और ये जो होता है <clears throat> देखिए डॉक्टर के पास में, डॉक्टर के पास में, उसके बाद में बहुत सारे पार्लर्स, पार्लर जहाँ पे होते हैं, जहाँ पे मेकअप किया जाता है, वार्डरोब किया जाता है, तो जहाँ पे पार्लर होते हैं वहाँ पे भी आपको एक मिरर दिखेगा, इसका नाम है concave mirror. और concave mirror का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो अंदर की तरफ होता है। कैसा होता है? अंदर की तरफ। ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है ये अंदर मुड़ा हुआ होता है, और जो आपकी व्हीकल्स है, व्हीकल्स में जो मिरर लगा हुआ है वो बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है। ठीक है ना, समझ में आ रही बात आपको? ये है आपका convex mirror, ये है आपका convex mirror, यस। और ये है आपका, ये है आपका concave mirror, ये है आपका concave mirror, यस, ये है आपका concave mirror. लेकिन ये जो प्लेन मिरर है इसमें जो सरफेस आपने लिया है ये सरफेस बिल्कुल ही प्लेन है, यहाँ पे कहीं भी डिप्रेशन नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो पार्ट है ऐसा ऐसा अंदर की तरफ मुड़ा हुआ है या फिर बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एकदम प्लेन सरफेस रहेगा। किसमें रहेगा? प्लेन मिरर में। किसमें रहेगा? प्लेन मिरर में। अब देखिए भैया, ये जो आपका प्लेन मिरर है ना, ये हमेशा ही वर्चुअल इमेज बनाएगा, हमेशा ही वर्चुअल इमेज बनाएगा। ये जो कॉन्केव या फिर ये कॉन्वेक्स है, इसमें थोड़ा आपको रियल और वर्चुअल में क्या होता है डिफरेंस ये आपको देखने को मिलने वाला है। जो अपना convex mirror है ये भी हमेशा क्या बनाएगा, वर्चुअल इमेज बनाता है। उसी प्रकार से जो अपना प्लेन मिरर है वो भी हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। लेकिन जो आपका concave mirror है ना, जो आपका concave mirror है वो वर्चुअल इमेज भी बनाता है और वो रियल इमेज भी बनाता है। अब ये वर्चुअल और रियल क्या होता है इसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। पूरे लेक्चर्स देखिए, सारे लेक्चर में हर एक पॉइंट बहुत डीप तरीके से एक्सप्लेन किया जाता है, तो वही आपको सारी जानकारी मिलेगी, सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हो गए। तो बात यह है कि जो आपका प्लेन मिरर है ये एकदम कैसा है, प्लेन, यहाँ पे सरफेस पे कोई भी डिप्रेशन नहीं है या फिर कोई फुला हुआ नहीं, नहीं है कोई भी सरफेस कहीं पे, तो ये बनता है अपना प्लेन मिरर। क्या बनता है अपना प्लेन मिरर। देखिए थोड़ा सोचिए इसके ऊपर, मैं पानी भी के आता हूं। Plane mirror, concave mirror, convex mirror, तो ये आपने देख लिया। अब देखो प्लेन मिरर का कंसेप्ट हो गया क्लियर। अभी हम आगे बढ़ते हैं, प्लेन मिरर के कुछ और ज्यादा इंटरेस्टिंग जानकारी हम यहाँ पे लेते हैं कि what are the laws of reflection. तो आपने तो देखा, ठीक है ना, आप बोलोगे सर आप तो बता रहे हो कि रिफ्लेक्शन होता है, मिरर होता है, light रिफ्लेक्ट होता है, लेकिन इसके लॉज क्या है? light अगर रिफ्लेक्ट हो रहा है तो कोई ना कोई लॉ तो फॉलो करता होगा ना। हाँ बिल्कुल फॉलो करता है, बस उसकी जानकारी अपने को लेनी है कि फर्स्ट लॉ क्या है, सेकंड लॉ क्या है, इसके बारे में पूरी डिटेल में आपको मैं जानकारी बताऊंगा। देखिए बात क्या है, यहां पे लेना है आपको एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस। क्या लेना है आपको? रिफ्लेक्टिंग सरफेस लेना है, एकदम स्मूथ, एकदम प्लेन लेना है। यस, आपने प्लेन सरफेस लिया, लिया कि नहीं? हाँ सर बिल्कुल ले लिया। यह है आपका प्लेन सरफेस। अब देखिए यहां पे क्या होगा, यहां पे light आ रही है, यहां पे light आ रहा है, उसके बाद में यहां से light रिफ्लेक्ट हो जाएगी, यहां पे light आई, यहां से रिफ्लेक्ट हो गई। यहां पे आपको जहां पे light टच करती है वहां पे आपको एक पॉइंट बनाना है और उस पॉइंट के अंदर से एक आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। उस पॉइंट के अंदर से आपको एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है और ये जो परपेंडिकुलर है ये सरफेस को कैसा होना चाहिए, सरफेस को उसने 90 डिग्री का एंगल बनाना चाहिए, है ना। 90 डिग्री बनाया, परपेंडिकुलर है, लेकिन किसको है? जिस सरफेस के ऊपर light पड़ा है उस सरफेस को वो परपेंडिकुलर है। देखिए ये है आपका इंसिडेंट रे, ये क्या है आपका, ये है आपका इंसिडेंट रे, ये है आपका इंसिडेंट रे, ये है आपका इंसिडेंट रे, ये है आपका रिफ्लेक्टेड रे, ये है आपका रिफ्लेक्टेड रे, ये है आपका इंसिडेंट रे, ये है आपका रिफ्लेक्टेड रे, और ये है आपका नॉर्मल, ये है आपका नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब यहाँ पे है परपेंडिकुलर, लेकिन किसको परपेंडिकुलर? जिस सरफेस के ऊपर light आ रही है उस सरफेस को आपने परपेंडिकुलर बनाया है, उस सरफेस को आपने परपेंडिकुलर बनाया है। तो ये आपका इंसिडेंट रे, ये आपका नॉर्मल, ये आपका रिफ्लेक्टेड रे। तो इसके बाद शुरुआत होती है फर्स्ट लॉ की। फर्स्ट लॉ आपको ये कहता है कि भैया ये जो इंसिडेंट रे है और ये जो नॉर्मल है और ये रिफ्लेक्टेड रे है, तीनों ही एक ही प्लेन में है, एक ही प्लेन में है। एक प्लेन का मतलब क्या होता है सर, जरा ये तो बताइए हमें कि ये एक प्लेन का मतलब क्या होता है। देखिए बहुत सिंपल है, आप आपके घर में खेल रहे हो, आपने एक बॉल लिया टेनिस का, वहाँ पे सामने एक वॉल है, आपको करना यह है कि नीचे सा बाउंस करना है बॉल एक बार और वो वॉल को लगना चाहिए, एक बार फ्लोर पे उसको बाउंस करवाना है, उसके बाद में वो वॉल को लगना चाहिए। अब बात यह है कि जब मैं उस बॉल को रिलीज करता हूँ, जब मैं उस बॉल को रिलीज करता हूँ, तो जब मैं रिलीज किया तो देखिए इस प्लेन में, ये देखो ये एक प्लेन है, जिस प्लेन में मैंने बॉल को फेंका, जिस प्लेन में मैंने बॉल को फेंका वो एक प्लेन है, और इस प्लेन में बॉल को फेंकने के बाद वो जमीन को लगेगा, टच करेगा, और टच करने के बाद में वो बाउंस होगा, टच करने के बाद में बाउंस होगा। अब बाउंस होने के बाद में बात यह है कि जिस प्लेन में आपने उसको फेंका है ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि वो जमीन को लगने के बाद में उसी प्लेन में रहे और वॉल को जाके कोलाइड हो। बात समझ में आ रही है? मैं कहना चाहता हूँ कि आपने बॉल लिया और आपने किसी वर्टिकल प्लेन में बॉल को फेंका, तो बॉल को फेंकने के बाद वो जमीन को लगेगी, लेकिन जमीन को लगने के बाद वहाँ पे कोलाइड होने के बाद इस बात की कुछ गारंटी नहीं है कि वो बॉल उसी प्लेन में रहेगा जिस प्लेन में आपने उसको फेंका है। हो सकता है कि थोड़ा वो लेफ्ट में चला जाए, हो सकता है थोड़ा राइट में चला जाए। तो बात यह है कि बॉल की कोई गारंटी नहीं है कि वो जमीन को लगने के बाद उसी प्लेन में रहेगा, लेकिन light आपको ये गारंटी देता है कि light अगर ऐसा इंसिडेंट रे आ रहा है और यहाँ पर वो कोलाइड होगा तो यहाँ पे कोलाइड होने के बाद में वो रिफ्लेक्ट तो होगा, लेकिन इंसिडेंट रे नॉर्मल जिस प्लेन में है उसी प्लेन में आपका रिफ्लेक्टेड रे रहेगा। क्लियर है बात? क्लियर है बात? आपने इंसिडेंट रे छोड़ा, वो किसी वो सरफेस को लगा, जहाँ पे वो टच हुआ वहाँ पे आपने नॉर्मल बनाया, मतलब आपने वहाँ पे सरफेस को परपेंडिकुलर बनाया, लेकिन जब light रिफ्लेक्ट हुआ तो जो रिफ्लेक्टेड रे है तो ये उसी प्लेन में है जिस प्लेन में इंसिडेंट रे और नॉर्मल है।
क्लियर है बात? Incident ray, normal and reflected ray एक ही वर्टिकल प्लेन में है, एक ही वर्टिकल प्लेन में है। क्लियर है? एक ही वर्टिकल प्लेन में है वो। यही है आपका फर्स्ट लॉ। फर्स्ट लॉ आपको ये बताता है कि incident ray, normal and reflected ray lie in one plane, lie in one plane. समझ में आ रही बात आपको? दूसरा पार्ट देखो, दूसरा पार्ट देखो, यहां पे है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, यहां पे है आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, यहां पे है अपना, आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, यहां पे है आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो बात यह है, दूसरा लॉ आपको ये बताता है कि अगर आप साइन लेते हो <clears throat> तो ये जो है angle of incidence major angle I, ठीक है ना, major angle I is equal to major angle R. तो जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू होगा उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन का वैल्यू होगा। अगर ये 30 डिग्री है तो ये भी क्या रहेगा, 30 डिग्री रहेगा। तो एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों क्या रहेंगे, इक्वल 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 रहेंगे। तो ये है सेकेंड लॉ। चलिए मैं आपको लिख के देता हूं, फटाफट लिखो, फटाफट आपको लिखना है। फर्स्ट लॉ आपको ये बोलता है, फर्स्ट लॉ आपको ये बोलता है कि इंसिडेंट रे, फर्स्ट लॉ आपको ये बोलता है कि incident ray, incident ray, incident ray normal, incident ray normal and reflected ray, incident ray normal and reflected ray, reflected ray lie in one plane, lie in one plane. ये है पहली बात, lie in one plane, ये है पहली बात। और दूसरी बात क्या है? दूसरी बात ये है, दूसरी बात ये है कि the angle of incidence, the angle of incidence, the angle of incidence is equal to the, is equal to the angle of reflection, angle of reflection. बात समझ में आ रही है आपको कि the angle of incidence, angle of incidence मतलब ये एंगल कहां से कहां तक लेना है, इंसिडेंट रे से स्टार्ट करना है, नॉर्मल पे खत्म करना है। ऐसा नहीं यहां पे सरफेस, सरफेस से आपने स्टार्ट किया और इंसिडेंट रे पे खत्म किया, ऐसा नहीं करना है। नॉर्मल से स्टार्ट करना है, इंसिडेंट रे पे खत्म करना है, या फिर इंसिडेंट रे से स्टार्ट करना है, नॉर्मल पे खत्म करना है। ये है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये है आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो angle of incidence is equal to the angle of reflection. तो ये दोनों लॉ है। पहला लॉ आपको ये बोलता है कि incident ray, normal and reflected ray lie in one plane, एक ही प्लेन में होते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि the angle of incidence is equal to the angle of reflection. ये है दूसरा लॉ। समझ में आ रही है आपको बात? तो ये रिफ्लेक्शन के दो लॉज है, ये है रिफ्लेक्शन के दो लॉज। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या होगा अगर प्लेन मिरर के ऊपर light परपेंडिकुलर आके गिरे? क्या होगा कि light एकदम 90 डिग्री का एंगल बना के प्लेन मिरर के ऊपर आके गिरे, तो वो केस में क्या होगा ये हमको देखना है। तो देखिए कैसा आया, ray falling on a mirror normal to its surface. तो अगर ये आपका सरफेस है, अगर ये आपका सरफेस है, ये है आपका सरफेस, किसका सरफेस है? प्लेन मिरर का सरफेस है, और प्लेन मिरर के सरफेस, सरफेस के ऊपर light ऐसी आ रही है। अब ये जो light है तो इस प्रकार से आई है, ये सरफेस को एकदम परपेंडिकुलर है, सरफेस को नॉर्मल है। नॉर्मल का मतलब है परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर तरीके से ये जो रे ऑफ light है यहाँ पे आके कोलाइड हो गई। लेकिन जब ये रिफ्लेक्ट होती है तो कैसी वापस जाती है? जैसी वो आई थी वैसे ही वो वापस जाती है। अब इसके पीछे कौन सा लॉ है सर? इसके पीछे लॉ ये है, इसके पीछे लॉ ये है कि measure angle I is equal to measure angle R. जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है। देखिए हमने यहां पे बोला था कि light सरफेस को, ये देखिए ये सरफेस है, और अगर light आती है और सरफेस को ऐसी आती है, यहां पे, यहां पे आती है और यहां पे क्या बनाती है, पॉइंट बनाती है, यहां पे आके वो कोलाइड होती है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पे आपको नॉर्मल बनाना पड़ेगा, यहां पे आपको नॉर्मल बनाना पड़ेगा। अब ये है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस। अब जब ये light यहां से रिफ्लेक्ट होगी तो ये जो एंगल बनाएगी नॉर्मल के साथ में, that angle is angle of reflection. तो आई और आर की वैल्यू सेम होती है। अगर एंगल आई 30 डिग्री है तो एंगल आर भी 30 डिग्री होगा। Angle of incidence equal to angle of reflection. अब देखिए यहां पे क्या हुआ, यहां पे क्या हुआ, light तो आई, कोलाइड हुई यहां पे, तो जहां पे कोलाइड हुई वहीं पे आपने नॉर्मल बना दिया, वहीं पे नॉर्मल बना दिया। अब बात यह है कि इस रे ऑफ light ने नॉर्मल के साथ में कोई एंगल ही नहीं बनाया, क्योंकि आपको पता है जो हम नॉर्मल निकालते हैं वो सरफेस को क्या होता है, पैरेलल होता है। जो नॉर्मल हमने निकाला ये नॉर्मल सरफेस को कैसा होता है, परपेंडिकुलर। तो देखिए यहां पे नॉर्मल मिरर के सरफेस को कैसा है, परपेंडिकुलर है, कैसा है, परपेंडिकुलर है। तो ये परपेंडिकुलर है और जो रे आ रही है वो नॉर्मल को पैरेलल है। जिस डायरेक्शन में नॉर्मल है उसी डायरेक्शन में अगर रे आ रही है, बात को समझो, जहां पे नॉर्मल है उसी डायरेक्शन में अगर रे आ रही है तो इस रे ने, इस इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ में कोई एंगल ही नहीं बनाया, इस रे ने नॉर्मल के साथ में कोई एंगल ही नहीं बनाया। समझ में आ रही बात आपको? तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, जीरो, क्योंकि जो रे आ रही है वो नॉर्मल को पैरेलल है, नॉर्मल के अलोंग ही आई है, तो ये कैसी हो गई, पैरेलल, इसने कोई एंगल बनाया नहीं उसके साथ में। तो जब light रिफ्लेक्ट होगा तो light भी कैसा रिफ्लेक्ट होगा, देखिए नॉर्मल रे ऑफ light आया, जहां पे वो टच हुआ वहां पे आपने नॉर्मल बनाया, और इसने इंसिडेंट रे इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ में कोई एंगल बनाया ही नहीं, इसलिए जो रिफ्लेक्टेड रे है वो भी नॉर्मल के साथ में कोई एंगल बनाए, बनाएगा ही नहीं। तो जैसा ये गया था वैसा ही वैसा ही ये वापस आएगा, जैसा गया था वैसा ही उसी लाइन में वो वापस आएगा, क्योंकि angle of incidence angle of reflection के बराबर होता है। इसलिए light गया, रिफ्लेक्ट हुआ तो उसी लाइन में गया, उसी लाइन में वापस आया है। यस, तो प्लेन मिरर के ऊपर अगर रे ऑफ light नॉर्मल आता है, अगर प्लेन मिरर के ऊपर light कैसा आता है, नॉर्म, एकदम नॉर्मल आता है, परपेंडिकुलर आता है, तो रिफ्लेक्ट जब हो रहा है वो तो जैसा गया था वैसे वापस आएगा, क्योंकि angle of incidence angle of reflection के बराबर होता है। चलिए ये हो गया। अगला पार्ट देखते हैं। अगला पार्ट क्या है, यहां पे बोला गया है light rays falling perpendicularly on the mirror are reflected back in the perpendicular direction. अगर यहां पे आप लेते हो, क्या लेते हो आप यहां पे, अगर आपने यहां पे लिया, यहां पे आपने मिरर लिया है, यस, ऐसा आपने लिया यहां पे मिरर। मिरर लेने के बाद में देखिए रे ऑफ light आ रहा है, कैसा आ रहा है, रे ऑफ light आ रहा है perpendicular to the surface, perpendicular to the surface ऐसा आया, तो रिफ्लेक्ट होने के बाद वैसा ही वापस जाएगा, रिफ्लेक्ट होने के बाद वैसा ही वापस जाएगा। दोनों लाइन आपको नजर आनी चाहिए, एक व्हाइट लाइन है एक ग्रीन लाइन है। आया, जैसा आया था परपेंडिकुलर वैसा ही परपेंडिकुलर वापस चला गया। कौन से डायग्राम में? ये डायग्राम है आपके बुक में दी गई, ये वो डायग्राम है आपके बुक में दी गई। आ रहा है समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए यहां पे देखिए क्या बोला गया है, अभी आपको इमेज कैसे बनती है, प्लेन मिरर में इमेज कैसी बनती है, इसकी पूरी जानकारी यहां पे रे डायग्राम आपको बताया जाएगा। रे डायग्राम का भी यहां पे कंसेप्ट शुरू होने वाला है, रे डायग्राम का कंसेप्ट यहां पे शुरू होने वाला है। देखिए, the reflected rays do not actually meet, hence such an image is called virtual image. जो रिफ्लेक्टेड रे है अगर वो कहीं पे कंबाइन हो गए तो क्या बनती है, रियल इमेज बनती है, लेकिन अगर वो कंबाइन नहीं हुए तो वर्चुअल इमेज बनती है। सर समझ में नहीं आया कि रेस कंबाइन होते हैं नहीं होते हैं, ये बात हमको समझ में नहीं आई। चलिए आपको थोड़ा सा मैं बताता हूं। इसके लिए आपको देखना पड़ेगा concave mirror. यहां पे देखिए ये है आपका concave mirror, ये क्या है आपका concave mirror है, यस ये है आपका concave mirror. और यहां पे देखिए concave mirror लिया आपने, ये है आपका जो मिरर का सेंटर होता है उसको बोला जाता है पोल। मिरर के सेंटर को पोल बोला जाता है। मिरर के सेंटर को क्या बोला जाता है? मिरर के सेंटर को पोल बोला जाता है। लेंस के सेंटर को ऑप्टिकल सेंटर बोला जाता है। लेंस के सेंटर को ऑप्टिकल सेंटर बोला जाता है। और मिरर के सेंटर को पोल बोला जाता है। देखिए अब यहां पे आपको लेना है एक लाइन, एक लाइन आपको लेनी है। देखो यहां से निकलेगी, यहां तक जाएगी, इसको बोला जाता है प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोला जाता है? प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस हो गया यहां पे। और देखिए यहां पे होता है फोकस और यहां पे होता है centre of curvature, centre of curvature. Yes, अब मैं आपको यह बताऊंगा कि रिफ्लेक्टेड रेस जो light के है वो एक जगह पे मीट होते हैं और नहीं होते हैं, इसका क्या मतलब है। देखिए बात यह है, अगर रे ऑफ light ऐसा आ रहा है यहां पे, अगर रे ऑफ light इस प्रकार से आ रहा है, देखिए रे ऑफ light यहां पे, हाँ देखिए अब क्या होगा, यहां पे मैं ऑब्जेक्ट रखता हूं, ओके, यहां पे मैं ऑब्जेक्ट रखता हूं, यहां पे ऑब्जेक्ट रखने के बाद क्या होगा, यहां से रे ऑफ light निकलेगा, मिरर के ऊपर पड़ेगा, यहां से रिफ्लेक्ट होगा, इधर जाएगा, उसके बाद रे ऑफ light यहां से जाएगा, रिफ्लेक्ट होगा और फिर इस प्रकार से यहां पे आएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो होता क्या है देखिए, यहां से light रिफ्लेक्ट हुआ, यहां पे आया, यहां से light रिफ्लेक्ट हुआ, यहां पे आया। अब यहां पे आप देख सकते हो ये जो है, ये जो है आपका रिफ्लेक्टेड रे है, ये जो है आपका रिफ्लेक्टेड रे है, और ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो किसी पॉइंट पे आकर के क्या हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं, मीट हो रहे हैं। अब जहां अगर ये मीट हो रहे हैं तो यहां पे जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी इमेज, रियल इमेज बनने वाली है। कैसी बनेगी इमेज, रियल इमेज बनेगी। आ रहा है समझ में? concave mirror रियल इमेज बनाता है। कैसा बनाता है? रियल इमेज बनाता है। और एक डायग्राम को मैं निकाल के बताता हूं। देखिए फिर से एक बार, यहां पे, यहां पे लिया है आपने concave mirror, ये है कोटिंग सिल्वर या फिर एल्यूमिनियम का कोटिंग, इसके ऊपर लीड ऑक्साइड का कोटिंग। ये है आपका, ये है आपका पोल, ये है आपका पोल। उसके बाद ये बनेगा आपका प्रिंसिपल एक्सिस, ये बनेगा आपका प्रिंसिपल एक्सिस, ये है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये है आपका, ये है आपका फोकस और ये है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर। देखिए डायग्राम बनाएंगे भैया, यहां पे लेना है आपको ऑब्जेक्ट, यहां पे आपने ऑब्जेक्ट लिया, यहां पे ऑब्जेक्ट लिया, यहां पे ऑब्जेक्ट लेने के बाद में देखिए यहां से रे ऑफ light निकलेगा, मिरर के ऊपर पड़ेगा, यहां से रे ऑफ light निकलेगा, यहां से रे ऑफ light निकलेगा, मिरर के ऊपर पड़ेगा, उसके बाद में फोकस से ट्रांसफर होगा। इसके कुछ रूल्स है, धीरे धीरे मैं आपको सभी चीजें समझाता हूं। तो बात को समझो, यहां पे light आया, फोकस में से पास हुआ, उसके बाद में light कहां से गया, फोकस में से पास हुआ, उसके बाद light फोकस में से पास हुआ, उसके बाद में यहां पे आया। तो देखिए बात को समझिए जरा। यहाँ पे light आया, उसके बाद में यहाँ पे गया, तो इमेज कहाँ पे बन रही है? इमेज आपकी बन रही है यहाँ पे, वर्टिकल इमेज बन रही है, उल्टी इमेज बन रही है। तो ऐसा क्यों होता है? जब रियल इमेज बनती है, रिफ्लेक्टेड रेज ऑफ light जब एक्चुअली कंबाइन होते हैं, एक्चुअली कंप्लीट होते हैं, एक्चुअली मीट होते हैं, तो वहाँ पे रियल इमेज बनती है। वहाँ पे क्या बनती है? रियल इमेज बनती है। और रियल इमेज हमेशा ही उल्टी होती है, रियल इमेज हमेशा ही इन्वर्टेड होती है। बात समझ में आ रही है आपको? रियल इमेज हमेशा ही इन्वर्टेड होती है। इसका मतलब यह है कि अगर आप मिरर के सामने खड़े हो और आपका हेड ऊपर है और ऊपर ही दिख रहा है, तो ये इमेज वर्चुअल है, ये रियल है ही नहीं, ये रियल है ही नहीं। मिरर के सामने आप खड़े रहते तो ऐसा नहीं होता कि आपका हेड नीचे दिख रहा है और आपके पैर ऊपर दिख रहे हैं। अगर ऐसा होता तो ये इमेज आपकी क्या होती? रियल इमेज होती। लेकिन आपका हेड ऊपर दिखता है, आपके पैर नीचे दिखते हैं, मतलब ये जो इमेज बनी है वो आपकी वर्चुअल इमेज है। कैसी है? वर्चुअल इमेज। बात समझ में आई? मैं आपको बस इतना समझा रहा था कि ये जो रिफ्लेक्टेड रेज ऑफ light है वो किसी पॉइंट में मीट होते हैं, कहीं पे कॉन्वर्ज होते हैं। देखिए कॉन्वर्ज का मतलब क्या होता है? कॉन्वर्ज का मतलब होता है कॉन्वर्ज। देखिए ये जो मिरर है इसको बोला जाता है concave mirror, इसको बोला जाता है concave mirror, इसको बोला जाता है concave mirror. और ये जो भैया concave mirror होता है तो इसको बोला जाता है कॉन्वर्जिंग मिरर। क्या बोला जाता है इसको? कॉन्वर्जिंग मिरर। कॉन्वर्जिंग का मतलब है जो light को कलेक्ट करता है उसको बोला जाता है कॉन्वर्जिंग मिरर। तो यहाँ पे light एक्चुअली कलेक्ट हो रहा है, एक्चुअली कॉन्वर्ज किया जा रहा है, इसलिए इसको कॉन्वर्जिंग बोला जाता है, कॉन्वर्जिंग मिरर बोला जाता है। और कॉन्वर्जिंग मिरर में, concave mirror में हमेशा जो इमेज बनेगी वो रियल इमेज बनेगी। इसमें एक पॉइंट होता है, इसमें पॉइंट ऐसा होता है कि अगर आप ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखते हो तो वहाँ पे जो इमेज बनेगी वो वर्चुअल बनती है, बाकी सभी केसेस में रियल इमेज बनती है concave mirror में। आ रही बात समझ में? तो आपको इतना समझना है कि अगर इमेज इन्वर्टेड नहीं है, एज इट इज है, हेड ऊपर है पैर नीचे है, तो ये जो इमेज बनेगी ये क्या बनेगी? वर्चुअल इमेज रहेगी। और प्लेन मिरर आपको हमेशा ही वर्चुअल इमेज ही बताता है। तो अब आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हमने क्या बोला था कि hence such an image is called virtual image. The reflected ray do not actually meet. अगर रिफ्लेक्टेड रे एक्चुअली वहाँ पे मीट करते ही नहीं, कंबाइन होते ही नहीं, तो इमेज जो बनने वाली है वो बनने वाली है वर्चुअल। कैसे बनने वाली है? वर्चुअल इमेज बनने वाली है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिया है एक मिरर। मिरर लेने के बाद में यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है। ऑब्जेक्ट को रखने के बाद में ये देखिए, ये है आपका मिरर, ठीक है ना। देखिए ये जो है ये है आपका मिरर, इसको यहाँ पे किया हुआ है कोटिंग। कोटिंग समझते हो ना आप, शाइनी सब्सटेंस का कोटिंग इसके ऊपर किया जाता है। इसके ऊपर किसका कोटिंग किया जाता है? शाइनी सब्सटेंस कोटिंग इसके ऊपर किया जाता है। बिल्कुल सही बात है सर। और यहाँ पे हमने लिया एक ऑब्जेक्ट और इसकी इमेज यहाँ पे दिख रही है। इसकी इमेज कहाँ पे दिख रही है? यहाँ पे इमेज दिख रही है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ, देखो जरा ध्यान से भी मैं आपको क्लियर समझाता हूँ कि क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है। सबसे पहले ये देखिए, देखने वाला कहां से देख रहा है? देखने वाला आपको यहां से देख रहा है, देखने वाला यहां से देख रहा है। तो होता क्या है देखो जरा कि इस ऑब्जेक्ट के ऊपर जो पॉइंट है उसके ऊपर light गिरेगा, वहां से रिफ्लेक्ट होगा। बिल्कुल सही बात है। light यहां से रिफ्लेक्ट हुआ, इधर आया light. हम्म, हाँ देखिए इसके ऊपर light गिरा, इसके ऊपर light गिरता है, रिफ्लेक्ट होता है। रिफ्लेक्टेड लाइट, रिफ्लेक्टेड light जो है यहां पे आएगा, रिफ्लेक्टेड light जो है वो यहां पे आएगा, यहां पे आने के बाद वो यहां पे इस पर्सन की आंखों में जाएगा। समझ में आ रहा है आपको? दूसरा पॉइंट देखो, दूसरा पॉइंट देखो, यहां से light आएगी, यहां से light आएगी, यहां पे जाएगी, यहां से रिफ्लेक्ट होने के बाद में फिर से उस पर्सन की आंखों में जाएगी, फिर से उस पर्सन की आंखों में ये light जाने वाली है। समझ में आ रहा है आपको? ऐसी light यहां पे जा रही है। अब जब ये पर्सन देखेगा तो उसको लगेगा देखो ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट है। यहां से light आया, रिफ्लेक्ट हुआ, इधर गया, यहां से light आया, इधर रिफ्लेक्ट हुआ। इसको हम पॉइंट बना लेते हैं, इसके हम कुछ क्या बना लेते हैं, पॉइंट्स बना लेते हैं। जैसे ये जो पॉइंट है उसको हम बना लेते हैं are to, और ये जो पॉइंट इसको बना लेते हैं हम आर वन। Are to बनाया, आर वन बनाया। अब देखिए देखने वाले को ऐसा इल्यूजन होता है, देखने वाले को ऐसा इल्यूजन होता है कि देखो भैया यहां से light आ रही है, मतलब इसका जो सोर्स है यहां से light आ रही है, मतलब इसका जो सोर्स है ना, इसका सोर्स इसके पीछे है। हमारी आंखों को ये नहीं समझता कि अगर light यहां से आ रही है तो ये light इधर से आके बेंड होके इधर आ रही है, ऐसा अपनी आंखों को समझता नहीं। हमारी आंखों को ऐसा भास होता है, अपनी आंखों को ऐसा इल्यूजन होता है कि अगर light यहां से आ रही है मतलब इसका सोर्स इसके पीछे है, इसका सोर्स इसके पीछे है। तो हम यहां पे बनाते हैं डॉटेड लाइन, क्योंकि एक्चुअली light वहां पे मीट ही नहीं कर रहा है। देखिए यहां पे जाना पड़ेगा आपको, आपको कहां पे जाना पड़ेगा, आपको यहां पे जाना पड़ेगा। यहां पे मतलब कहां पे, देखिए ये यहां पे ऐसा, ये पॉइंट और उसके बाद ये पॉइंट, देखने वाले को ऐसा लगता है कि light यहां से आ रही है, मतलब इसका सोर्स यहां से है। देखने वाले को ऐसा लगता है कि light यहां से आ रही है, मतलब इसका सोर्स यहां पे है। तो देखिए ये है आपका ऑब्जेक्ट, ये है आपका ऑब्जेक्ट और ये है ऑब्जेक्ट की इमेज। और जैसा कि हमने बताया यहां पे light एक्चुअली मीट करता ही नहीं, रिफ्लेक्टेड light एक्चुअली यहां पे मीट करते ही नहीं। हमें ऐसा इल्यूजन होता है कि यहां से light, light आ रही है तो इसके पीछे देखो, यहां से light आ रही है तो इसके पीछे देखो, तो हमें ऐसा इल्यूजन होता है कि ऑब्जेक्ट की इमेज यहां पे बनी है और इस इमेज में light एक्चुअली मीट हो ही नहीं रहा, कॉन्वर्ज हो ही नहीं रहा, कलेक्ट हो ही नहीं रहा एक जगह पे, तो इस इमेज को वर्चुअल इमेज बोला जाएगा। इसीलिए आपका जो प्लेन मिरर है, ये प्लेन मिरर हमेशा ही वर्चुअल इमेज बनाएगा, कभी रियल इमेज बनाएगा ही नहीं। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। ये हो गया। हाँ, तो इसको समझने के लिए हमने ये भी पॉइंट समझा है। ये आपका क्या है, concave mirror. ये है आपका concave mirror, ये है आपका concave mirror. उसके बाद ये हमने दो इमेज बनाए है ना, कैसा ये रियल, रियल इमेज बनाता है इसकी हमने रे डायग्राम बनाई और हम ऐसे जरूर हमने ऐसे दो रे डायग्राम बनाए ताकि आपको ये समझे कि रियल का मतलब होता क्या है और वर्चुअल का क्या मतलब होता है। ये दोनों चीजें समझने, समझाने के लिए हमने ये दोनों टॉपिक देखे यहाँ पे। अब देखिए, image form by plane mirror is of the same size as the source. देखिए, अगर आप एक पेंसिल लेते हो और एक पेंसिल अगर आप मिरर के सामने रखते हो, एक काम करो आप अभी अभी एक काम करो, जब आप वीडियो चालू एक काम करो, एक पेंसिल लो और मिरर लो और मिरर को पेंसिल चिपका दो। अब पेन, पेन की या फिर पेंसिल की जो इमेज है वो मिरर में आपको दिखेगी और पेंसिल की जो या फिर पेन की जो मिरर में आपको इमेज दिख रही है उसकी साइज सेम है, एज इट इज है, जैसी जितनी पेन की साइज है प्लेन मिरर में आपको उसी साइज की इमेज नजर आएगी। समझ में आ रहा है? अब देखिए, अब आप उसको दूर लेके जाइए, अब आप उसको दूर लेके जाइए। हिसाब ये है, कंसेप्ट ये है कि प्लेन मिरर से आप ऑब्जेक्ट को जितना दूर लाओगे उतने ही इमेज मिरर के अंदर दूर जाएगी। अगर आप मिरर से ऑब्जेक्ट को, अगर आप मिरर से ऑब्जेक्ट को 1 मीटर की दूरी पे लाते हो तो जो इमेज है वो भी 1 मीटर की दूरी पे जाएगी।
मिरर भी जो इमेज भी है वो भी वन मीटर की दूरी पे जाने वाली है। बात को समझो। तो यही यहाँ पे, यहाँ पे बात कही जा रही है आपको, अगर आप यहाँ पे पेंसिल लेते हो तो पेंसिल की जो साइज है वो सेम रहेगी एज इट इज। समझ में आ रहा है आपको? तो यहाँ पे देखिए ये जो पेंसिल है और ये पेंसिल का जो है वो फर्स्ट वाला पॉइंट है टिप वाला, और ये फाइनल वाला पॉइंट है, एंड वाला पॉइंट है पेंसिल का। तो यहाँ पे इस पॉइंट की इमेज भी आपको दिख रही है और इस पॉइंट की इमेज भी आपको दिख रही है। उसी के साथ साथ में यहाँ पे पेंसिल के ऊपर जितने भी डॉट्स यहाँ पे दिख रहे हैं, यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स है पेंसिल के ऊपर, हर एक पॉइंट की इमेज यहाँ पे आपको दिखने वाली है। P की जो इमेज है वो P1 है, Q की जो इमेज है वो Q1 है, और P और Q के बीच में, Q, P और Q के बीच में जितने भी पॉइंट्स है उन सभी पॉइंट्स की इमेज आपको, इन सभी पॉइंट्स की इमेज आपको यहाँ पे P1 और Q1 point के बीच में नजर आने वाली है। सेम टू सेम पेंसिल का हर एक पॉइंट अपनी इमेज बना रहा है मिरर के अंदर। यही बात आपको बताई गई है कि एक्सटेंडेड, पहले आपने क्या लिया था, पॉइंट सोर्स लिया था। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपने क्या लिया था, पॉइंट सोर्स। ओ जो था यहाँ पे पॉइंट सोर्स था, छोटा सा सोर्स था। लेकिन यहाँ पे आपने क्या लिया है, यहाँ पे आपने लिया है एक्सटेंडेड सोर्स। और जैसा पॉइंट सोर्स में पॉइंट सोर्स की इमेज बन रही थी, उसी प्रकार से यहाँ पे अगर एक्सटेंडेड सोर्स है तो एक्सटेंडेड सोर्स की भी इमेज यहाँ पे बनने वाली है। P1 की इमेज, P की इमेज P1, Q की इमेज Q1, और P और Q के बीच में जितने सारे पॉइंट्स हैं उन सभी पॉइंट्स की इमेज P1 और Q1 के बीच में यहाँ पे आपको नजर आने वाली है। क्लियर है बात? और जितनी पेंसिल की साइज है उतनी ही साइज आपको प्लेन मिरर में इमेज की दिखने वाली है। आपकी जितनी हाइट है, अगर आप मिरर के सामने खड़े रहते हो तो जितनी आपकी हाइट है मिरर में आपको उतनी ही हाइट आपको नजर आने वाली है, उससे ज्यादा नहीं, उससे कम नहीं। तो जो भी आप, जो भी ऑब्जेक्ट आप प्लेन मिरर के सामने रखते हो तो उसकी इमेज उसी साइज की बनती है जित-, जितने साइज का वो ऑब्जेक्ट है। चलिए अगला पार्ट लेते हैं। हाँ, if we hold a page of a book in front of a mirror, we see laterally inverted letters in the mirror. Why does it happen? मतलब बात यह है, अगर आप यहाँ पे बी लिखते हो, है ना भूषण सर का, अगर आप बी लिखते हो यहाँ पे, और अगर यहाँ पे आपका मिरर है, यहाँ पे आपका मिरर है, तो आपको बी की इमेज उल्टी नजर आएगी।
मतलब यहाँ पे क्या हुआ? लैटरल इन्वर्शन हुआ इमेज का। इमेज कैसी है? लैटरली इन्वर्टेड। अगर आप मिरर के सामने खड़े रह करके अपना राइट हैंड उठाएँगे तो मिरर, मिरर के अंदर जो इमेज तैयार हो रही है आपकी, वो अपना लेफ्ट हैंड उठाएगी। आपका जो राइट शोल्डर है वो प्लेन मिरर में आपका लेफ्ट शोल्डर है। जो आपका लेफ्ट शोल्डर है वो आपका प्लेन मिरर के अंदर राइट शोल्डर है। क्या हुआ? ये लैटरल इन्वर्शन हुआ। क्या हुआ? Lateral inversion. सर ये लैटरल इन्वर्शन क्या होता है? <clears throat> लैटरल एक होता है लैटरल, एक होता है वर्टिकल। लैटरल मतलब साइड बाय साइड, वर्टिकल मतलब सीधी लाइन है ना, वर्टिकल, वर्टिकल ये जो इमेज हम बना रहे हैं इसको क्या बोलते हैं? वर्टिकल। ये जो है साइड बाय साइड, इसको बोला जाता है लैटरल। एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट आपके सामने है, एक आपके सामने क्या है, एक एप्पल है। तो एप्पल को आप वर्टिकली भी कट कर सकते हो और हॉरिजॉन्टली भी कट कर सकते हो। अगर आपने हॉरिजॉन्टली कट किया तो वो कैसा हो गया? लैटरल। <clears throat> उसका जो सेक्शन आपको मिल रहा है वो लैटरल सेक्शन मिल रहा है। अगर आप उसको वर्टिकली कट करते हो तो आपको वर्टिकल सेक्शन उसका मिलेगा। बायोलॉजी में अगर आप देखो तो बायोलॉजी में आपको वर्टिकल और लैटरल ऐसे दोनों इमेज मिलते हैं। ब्रेन की स्टडी की जाती है तो उसको वर्टिकली भी कट करके साइड से दिखाया जाता है और उसको हॉरिजॉन्टली कट करके लैटरली भी दिखाया जाता है। तो लैटरली का मतलब होता है साइड बाय साइड, और वर्टिकली मतलब अगर हम उसको ऊपर से कट करें तो ये वर्टिकल इमेज आपको दिखेगी। तो बात यह है कि अगर आप मिरर के सामने खड़े होते हो तो आपकी जो साइड्स है वो चेंज हो जाते हैं। जो आपका राइट है वो इमेज में आपका लेफ्ट बनेगा, जो आपका लेफ्ट है वो इमेज में आपका राइट बनेगा। इसको बोला जाता है लैटरल इन्वर्शन। लेकिन बात यह है कि लैटरल इन्वर्शन होता क्यों है? सबसे वो-, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि लैटरल इन्वर्शन होता क्यों है सर? देखिए मिरर के सामने जाके, मिरर के सामने जाके अपना राइट हैंड वहाँ पे रखो, राइट हैंड रखो वहाँ पे। देखिए रिफ्लेक्शन का फर्स्ट लॉ आपको यह बोलता है कि इंसिडेंट रे, नॉर्मल और reflected ray lie in one plane. क्या बोलता है देखो, क्या बोलता है देखो, रिफ्लेक्शन का फर्स्ट लॉ आपको यह बोलता है कि incident ray, normal and reflected ray lie in one plane. देखिए अगर आप मिरर के सामने जाकर के अपना हाथ ऐसा रखेंगे, यहाँ से कोई light निकलता है तो देखिए यहाँ से जाएगा, यहाँ से जाएगा, मिरर के ऊपर पड़ेगा और मिरर के ऊपर जाकर रिफ्लेक्ट होकर के आपकी आँखों में जाएगा। देखिए light यहाँ से निकला, मिरर के ऊपर गया, मिरर से रिफ्लेक्ट होकर के आपकी आँखों में गया। तो ये जो light है इसने अपना प्लेन नहीं छोड़ा है। बात को समझो, ये जो आपका फर्स्ट फिंगर है, इंडेक्स फिंगर, यहाँ से light जाएगा, मिरर के ऊपर पड़ेगा, मिरर के ऊपर पड़ने के बाद में आपकी आँखों में जाएगा। तो ये देखो light जा रही है और आपकी आँखों में यहाँ से जा रही है, मिरर के ऊपर, मिरर से रिफ्लेक्ट होकर के आपकी आँखों में जा रही है, लेकिन इसने अपना प्लेन नहीं छोड़ा है।
अपना प्लेन नहीं छोड़ा है। उसी प्रकार से ये पांचों फिंगर्स है, यहां से जो light निकलेगा मिरर के ऊपर पड़ेगा, लेकिन वो अपना प्लेन नहीं छोड़ेगा, वो अपना प्लेन नहीं छोड़ता है, इसीलिए वो इमेज अपने को लैटरली इन्वर्टेड दिखती है। अगर ऐसा होता कि देखिए यहां से light निकलता, इधर जाता, और अगर इधर रिफ्लेक्ट होता इधर, तो मैं यहां से देखता तो मुझे इसकी इमेज इधर नजर आती। बात को समझो, अगर मैंने ऐसा किया, यहां से light गया और वो इधर आया, मतलब प्लेन छोड़ के, और मैं इसको यहां से देख रहा हूं तो मुझे उसकी इमेज उधर दिखेगी, मतलब ये जो फिंगर है मुझे उल्टा दिखता वहां पे, ऐसा दिखता। लेकिन ऐसा नहीं होता, यहां से light निकलती है, मिरर के ऊपर जाती है तो इसी प्लेन में वापस आएगी। मतलब ये जो पांच फिंगर है इसकी इमेज मुझे, ये जो थंब यहां पे है वो इधर अगर है तो इमेज में भी मुझे वो इधर ही नजर आएगा, इधर ही नजर आएगा। समझ में आ रहा है आपको? आपका राइट आपका राइट मिरर में आपका लेफ्ट है, तो आपका जो राइट थंब है वो आपका लेफ्ट थंब दिखेगा, क्योंकि इसकी इमेज इधर के साइड में रहेगी, क्योंकि ये प्लेन नहीं छोड़ रहा। तो according to first law of motion, incident ray, normal and reflected ray lie in one plane की वजह से ही, उसी की वजह से होता क्या है कि लैटरली इन्वर्टेड इमेज बनती है प्लेन मिरर में। I hope आपको पूरा समझ में आ गया होगा। तो बात को समझो। दूसरी बात ये, व्हाई डज इट हैपन, ठीक है ना, why does it happen, because of the first law of reflection, because of first law of reflection ऐसा होता है, ठीक है ना। Incident ray, normal and reflected ray lie in one plane, उसी के कारण आपको लैटरली इन्वर्टेड इमेज नजर आती है। दूसरा बार देखिए, which letter of the English alphabet form images that work, which letter of English alphabet form images that looks the same as the original letter. तो बहुत सारे ऐसे लेटर है, जैसे अगर हम आई का इमेज निकालें, आई को अगर हम मिरर के सामने रखें तो आई के इमेज में कोई चेंज नजर आएगा नहीं। अगर हम यहां पे टी को रखें, आई को रखा हमने, उसके बाद में टी को रखा, उसके बाद में हम एच को रख सकते हैं, ए को रख सकते हैं, यू को रख सकते हैं, यू को रखा आपने, आपने वी को रखा, तो ये जो इमेज है इसमें कोई भी चेंज आपको नजर नहीं आएगा, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर ही ऐसा है, इसमें साइड्स जो है कैसे सेम है। तो ये जो इमेज आप, इमेजेस आपके बनेंगे, ये जो लेटर्स अगर आप मिरर के सामने रखते हो तो इसके इमेजेस एज इट इज दिखेंगे आपको, इसमें कोई लैटरल इन्वर्शन दिखेगा नहीं। यही आपसे पूछा गया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है आपके लिए, देखो अगला कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। क्या करना है आपको, आपको लेने हैं दो प्लेन मिरर, आपको लेने हैं दो प्लेन मिरर, और ये दो प्लेनर, दो प्लेन मिरर आपको ऐसे रखने हैं कि इनके बीच में कोई एंगल बने। आपको दो प्लेन मिरर ऐसे लेने हैं कि इनके बीच में कोई एंगल बने। कितना एंगल बने भैया, थीटा इतना एंगल बना है। थीटा कुछ भी हो सकता है, 90 हो सकता है, 120 हो सकता है, कितना भी हो सकता है, ठीक है ना। देखिए अब आपको करना क्या है, ये दो प्लेन मिरर रखने के बाद, ये दो प्लेन मिरर रखने के बाद में यहां पे आपको ऑब्जेक्ट रखना है, यहां पे आपको ऑब्जेक्ट रखना है। अब होगा क्या कि इसमें बहुत सारे इमेजेस नजर आएंगे आपको, लेकिन एक डेफिनेट आपको नंबर मिलेगा उन इमेजेस का। देखिए होता क्या है, अगर हम एक प्लेन मिरर दूसरे प्लेन मिरर के सामने रखते हैं तो वहां पे आपको इनफाइनाइट इमेजेस नजर आने वाले हैं, आपको वहां पे इनफाइनाइट इमेज नजर आने वाले हैं। आपने एक प्लेन मिरर लिया, दूसरा प्लेन मिरर उसके सामने रखा, तो वहां पे आपको इनफाइनाइट इमेजेस तैयार होते हुए नजर आएंगे। लेकिन यहां पे, यहां पे ऐसा नहीं है, यहां पे दोनों प्लेन मिरर एक दूसरे को पैरेलल नहीं है, इसलिए यहां पे जो इमेजेस बनेंगे वो इनफाइनाइट नहीं होंगे, उसका कोई स्पेसिफिक नंबर होगा। आ रहा है समझ में? देखिए अब बात ऐसी है कि यहां पे इन दो प्लेन मिरर के बीच में जो एंगल है थीटा, वो आपको देखना है, 120 है, 90 है, जितना भी है। अब आपको करना क्या है, आपको नंबर ऑफ इमेजेस बनाने हैं और इसके बीच में एंगल कितना है थीटा। इन्होंने ए लिया है, हम थीटा भी ले सकते, कोई बात नहीं। तो देखिए एन का फॉर्मूला है, मतलब number of images form of an object which is placed between the two plane mirror having angle theta between them. यहां पे आपको करना है, यहां पे लिखना है आपको 360, यहां पे लिख, उसको डिवाइड करना है थीटा से। अब देखिए ये नंबर अगर इवन आता है, ये नंबर अगर इवन आता है तो आपको इसको 1 से डिवाइड, 1 यहां से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि नियम यह कहता है कि हमेशा ऑड नंबर के इमेज बनेंगे। तो 360 अपॉन थीटा अगर इवन नंबर है तो वहां से माइनस वन करो, वहां से क्या करो, माइनस वन करो। ऐसा पहला नियम है। दूसरा नियम क्या है वो देखिए जरा। दूसरा नियम हमको ये कहता है कि अगर, दूसरा नियम हमको ये कहता है कि अगर 360 अपॉन थीटा इसकी वैल्यू अगर ऑड आती है, इसकी वैल्यू अगर ऑड आती है तो आपको यहाँ पे माइनस वन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हमने क्या बोला देखिए जरा, हमने ये बोला कि अगर आपको नंबर ऑफ इमेजेस चाहिए तो आपको 360 लेना है, उसको डिवाइड बाय थीटा करना है। तो ये नंबर अगर इवन आया तो यहाँ पे माइनस वन करना है, ठीक है ना। कब? If 360 by theta is even, अगर ऐसा है तो आपको 360 बाय थीटा उसको माइनस वन सब्ट्रैक्ट करना है, उसके वहाँ से आपको वन को सब्ट्रैक्ट करना है, ऐसी बात है। लेकिन अगर 360 बाय थीटा अपने आप ही ऑड नंबर आया, ठीक है ना, अगर ये 3 आया मतलब ऑड नंबर आ गया, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा ये जरा देखिए कि अगर 360 by theta n is equal to 360 by 360 by theta, ये वैल्यू अगर आपकी ऑड नंबर आती है, ये वैल्यू अगर आपकी ऑड नंबर आती है, ये वैल्यू क्या आई आपकी ऑड नंबर आ गई वैल्यू, तो यहाँ पे वन करना, माइनस वन करना है कि नहीं करना है, तो बात को समझो। अगर, अगर ये जो आपने प्लेन मिरर यहाँ पे लिए है, तो ये जो प्लेन मिरर आपने लिए यहाँ पे, और यहाँ पे अगर आपने ऑब्जेक्ट को रखा, और अगर ये ऑब्जेक्ट दोनों प्लेन मिरर को सिमेट्रिक है, मतलब यहाँ से जितना डिस्टेंस यहाँ से उतना ही डिस्टेंस, तो सिमेट्रिक तरीके से अगर आपने ऑब्जेक्ट को रखा है तो यहाँ पे आप n is equal to 360 upon theta minus one कर सकते हो। लेकिन 360 बाय थीटा अगर ऑड नंबर आया, 360 बाय थीटा अगर ऑड नंबर आया और ऑब्जेक्ट जो आपने रखा हुआ है वो अगर असिमेट्रिक रखा हुआ है, वो केस में माइनस वन करने की जरूरत नहीं, वो केस में माइनस वन करने की जरूरत नहीं। 360 बाय थीटा अगर ऑड नंबर आता है तो उसको ऑड नंबर ही रखा जाएगा। बात को समझो, 360 बाय थीटा अगर इवन नंबर आया तो माइनस वन करो, 360 बाय थीटा अगर ऑड नंबर आया और अगर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट अगर सिमेट्रिक है दोनों प्लेन मिरर को, वो केस में माइनस वन करना है। If, if object is symmetrical, symmetrical to both the mirrors, to both the mirrors, to both the mirrors, अगर ऐसा है तो। लेकिन बात अगर ऐसी है कि ये अगर ऑड नंबर आता है और ऑब्जेक्ट जो आपने रखा हुआ है वो अगर असिमेट्रिक रखा हुआ है दो प्लेन मिरर के बीच में, तो वहाँ पे आपको माइनस वन करने की जरूरत नहीं। 360 बाय थीटा अगर ऑड नंबर आता है तो उसको ऑड ही आपको रखना पड़ेगा। यस, ये कंसेप्ट को ध्यान में रखो। देखिए आपके सिलेबस में इतना ही दिया हुआ है, 360 बाय थीटा माइनस वन करो, बात खत्म। ये थोड़ा एक्स्ट्रा का ज्ञान है, अगर आपको समझ में आता है तो लिख के रखो।
नहीं समझ में आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपके सिलेबस में ऐसा कोई आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया गया तो कि आपको ये चीजें आनी चाहिए, लेकिन ये कंसेप्ट तो है, ये कंसेप्ट तो है जिनको आगे जाके नीट और जेडब्ल्यू का प्रिपरेशन करना है तो उसके लिए बहुत आवश्यक है। देखिए आगे अगला क्या दिया हुआ है, minimum height of the mirror. बहुत बार अपने दिमाग में ख्याल आता है कि अगर मेरी हाइट 6 फुट है, अगर मेरी हाइट 5.5 फुट है, अगर मेरी हाइट 5 फुट है तो मुझे कितना साइज का मिरर लगेगा कि मेरी इमेज उसके अंदर पूरी क्लियर आनी चाहिए, मेरी इमेज उसके अंदर पूरी क्लियर आनी चाहिए, उसके लिए मुझे कितने साइज का मिरर लगेगा। ये कंसेप्ट बहुत सारे लोगों के दिमाग में आता है। तो देखिए बात क्या है, बात देखो क्या है। पहले ये बुक में आपको दिया गया है, ये पहले आपको मैं समझा देता हूं, और ये अगर आपको समझ में नहीं आता है तो मैं आपको फिर से एक दूसरी डायग्राम बना के आपको समझा दूंगा पूरा का पूरा। देखिए बात ये है, बात ये है कि ये देखिए, ये है एक लाइन, ये है एक लाइन, ये है आपका मिरर, ये है एक लाइन। इस लाइन के ऊपर आपने आपका मिरर रखा हुआ है, मिरर है आपका, मिरर है आपका पी एंड क्यू, ये है आपका मिरर। एम एन एक लाइन है, इसके ऊपर आपका मिरर है, और मिरर कौन सा है, पी क्यू। मिरर के जो दो, मिरर के जो दो एंड्स है वो पी एंड क्यू है। अब देखिए, तो देखिए यहां पे एक ऑब्जेक्ट है, यहां पे एक ऑब्जेक्ट है, या फिर एक पा-, मान लो कि यहां पे पर्सन है, उस पर्सन की हाइट है एच एफ। क्या हाइट है, एच एफ। बहुत बढ़िया। अब देखो मान लो यहां पे इस पर्सन की आंखें हैं, यहां पे इस पर्सन की आंखें हैं। अब देखो हमने क्या किया, जो मिरर की साइड है वो मिरर की जो साइज है वो पी क्यू है, तो हमने क्या किया, पी क्यू के अलोंग यहां पे एक मार्क करवा दिया पॉइंट और एक लाइन भी बना ली हमने, तो पी आर एक लाइन बन गई। अब देखिए जो पी आर लाइन है उतनी ही लाइन आपको पीछे बनानी है पी आर डैश, क्योंकि ऑब्जेक्ट मिरर से जितना दूर रहेगा प्लेन मिरर से, इमेज मिरर के अंदर उतनी ही दूर रहेगी। अगर ऑब्जेक्ट मिरर से 1 मीटर की दूरी पर है तो इमेज भी मिरर के अंदर 1 मीटर के दूरी पर रहेगी। एकदम सही बात है। तो ये देखिए यहां पे इसकी आईज है, तो हमने पी लिया, पी के करस्पॉन्डिंग आर बना लिया, पी के करस्पॉन्डिंग अंदर की तरफ आर डैश बना लिया, क्यू के करस्पॉन्डिंग हमने यहां पे एस बना लिया, और क्यू के करस्पॉन्डिंग अंदर की तरफ हमने एस डैश बना लिया। आ रही है बात? यस। अब देखो ये पर्सन का हेड है, ये पर्सन का हेड है। अब देखिए यहां से light निकलेगा, आ, उस पर्सन के हेड के ऊपर light गिरा, उस पर्सन के हेड के ऊपर light गिरा। अब हेड के ऊपर light गिरने के बाद में वो light ऐसा गया, ऐसा गया यहां पे, और ये light ऐसा जाने के बाद ये light ऐसा जाने के बाद रिफ्लेक्ट होकर के उसकी आँखों में गया। light ऐसा गया और रिफ्लेक्ट होने के बाद में उसकी आँखों में जाने वाला है। अब देखिए, ये उसके पैर है, मतलब फुट, फुट से light गया, मिरर को लगा, कहां पे लगा? क्यू पे। देखो हेड से light गया, कहां पे लगा? पी पे, रिफ्लेक्ट होकर के आँखों में गया। ये देखो, ये है आपका नॉर्मल, ये है आपका इंसिडेंट रे, ये है आपका इंसिडेंट रे और ये है आपका रिफ्लेक्टेड रे। आ रहा है समझ में आपको? तो ये है angle of incidence, normal and angle of reflection. यहां से देखो, यहां से light गया, यहां पे गिरा, रिफ्लेक्ट होकर के आँखों में गया, ये है आपका नॉर्मल। तो बात ये है, ये है आपका नॉर्मल। तो देखिए जरा, ऐसा ऐसा, तो पैरों से जो, पैरों के ऊपर जो light गिरा वो इधर लगा, रिफ्लेक्ट होकर के आईज में गया। हेड के ऊपर से जो light निकला इधर गया मिरर के ऊपर, रिफ्लेक्ट होकर के आईज में गया। तो देखो, अब जरा देखो ध्यान से, अपनी आँखों को ये लगता है कि अगर light यहां से आ रही है, light अगर यहां से आ रही है, अपनी आँखों को ये लगता है, अपनी आँखों का इल्यूजन ये कहता है कि अगर light यहां से आ रही है, light यहां से आ रही है, मतलब इसका जो सोर्स है वो मिरर में पीछे की तरफ है। कहां पे है? पीछे की तरफ। यस, पीछे की तरफ। उसके बाद <clears throat> देखिए यहां पे, मतलब आँखें देखेगी कि मिरर के अंदर यहां पे इमेज बनी है, हेड की इमेज यहां भी बनी है एच डैश। उसके बाद देखिए पैरों से light निकला, रिफ्लेक्ट होकर के आँखों में गया। light कहां से आ रही है? यहां से। light को ऐसा, आँखों को ऐसा लगेगा कि light यहां से आ रही है, मतलब इसका जो सोर्स है वो पीछे की तरफ है। तो पैरों की इमेज, एफ की इमेज एफ डैश यहां पे दिख रही है, और भैया एच की इमेज एच डैश आपको यहां पे दिख रही है। तो देखिए इतने छोटे से मिरर में इतनी बड़ी इमेज बैठ गई। अब हम देखेंगे कि ये मिरर की साइज कितनी है। देखो जरा, अब बात यह है कि हमने जो पॉइंट आर बनाया था वो एच ई का हाफ था, ठीक है ना, जो मिड पॉइंट था, जो एच ई है, एच ई का हाफ, जो H R and R E है, तो ये जो पॉइंट आर है वो मिड पॉइंट है, किसका? एच ई का। तो ये जो है वो एच ई बाय टू लिखा हमने एच आर को दिखाने के लिए। उसके बाद मैं क्या करता हूं यहां पे देखो, जो है यहां पे ई और एफ, ई और एफ का हाफ कौन सा, ई और एफ का मिड पॉइंट कौन सा हो गया, एस। तो ई और एफ का जो मिड पॉइंट है उसको बताना पड़ेगा, ई एफ बाई टू लिखना पड़ेगा ताकि आपको ई एस मिले, ठीक है ना, क्योंकि अपने को पी क्यू का डिस्टेंस बताना है। पी क्यू का डिस्टेंस बताने के लिए आपको आर ई का डिस्टेंस चाहिए होगा और आपको एस और ई का डिस्टेंस चाहिए होगा, दो डिस्टेंस आपको चाहिए होंगे। अब आर ई क्या है, एच ई का हाफ, और ई एस क्या है, ई एफ का हाफ। तो हमने इज इक्वल टू किया H E plus E F, H E plus E F क्या बनाएगा, एच एफ बनाएगा। और एच एफ मतलब ये है हेड, ये है फुट, मतलब पूरी हाइट जो है पर्सन की वो है एच एफ। तो यहां पे H E plus E F ये एच एफ बन गया और टू आएगा यहां पे एज इट इज। तो एच एफ बाय टू मतलब half of the person's height, half of the person's height, half of the person's height, half of the person's height. ऐसी बात है भैया, half of the person's height यहां पे ऐसा आएगा, minimum height of the mirror. तो पी क्यू, तो अगर ये छह फीट का आदमी है और वो अपनी इमेज मिरर में पूरा देखना चाहता है, ये छह फीट का आदमी अपनी इमेज मिरर में पूरी देखना चाहता है, तो उसको थ्री फीट का मिरर भी सफिशिएंट है। उसकी हाइट अगर छह फीट है तो थ्री फीट का मिरर भी उसकी इमेज पूरी की पूरी दिखा सकता है, उसके हेड से लेकर के पैरों तक। ऐसा नहीं है कि आदमी छह फीट का है तो मिरर भी छह फीट का लगाओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आदमी अगर पांच फीट का है तो पांच फीट का मिरर लगाओ, ऐसा भी नहीं है। जितनी पर्सन की हाइट है तो उसके हाफ हाइट के जितना मिरर अगर आपने लगाया तो भी पूरी इमेज वहां पे दिखने वाली है। ऐसा हिसाब है भैया मिरर का। चलो, तो ये बहुत सारे टॉपिक हमने आज पढ़ लिए। हमने पहले सबसे पहले देखा कि light क्या होता है, light की कॉर्पुस्कल थ्योरी, उसके बाद में वेव थ्योरी, आइंस्टाइन की थ्योरी, इसके बारे में हमने थोड़ी सी जानकारी ली है। उसके बाद में रिफ्लेक्शन क्या होता है इसके बारे में भी हमने थोड़ा सा पढ़ लिया। उसके बाद हमने प्लेन मिरर क्या होता है इसके बारे में पढ़ा, ठीक है ना। उसके बाद वर्चुअल इमेज क्या होती है ये भी हमने देख लिया।
और images form by two mirrors, images form by, form by two plane mirrors, two plane mirrors, ये भी हमने देख लिया, ठीक है ना। और फाइनली हमने देखा, आ, लेंथ ऑफ मिरर के बारे में। लेंथ ऑफ मिरर, कितनी मिरर की लेंथ होनी चाहिए पूरे पर्सन की हाइट को दिखाने के लिए। तो बहुत सारे टॉपिक आज हमने कवर किए। वीडियो को ध्यान से देखिए, वीडियो को जहां जहां पे आपको समझ में नहीं आ रहा उसको पॉज करके रिपीट करके फिर, फिर से वो पॉइंट देखिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीजें laws of reflection में, laws of reflection में हमने देखे हैं, laws of reflection में हमने देखे। तो बहुत सारी चीजों का हमने आज पढ़ाई किया है, बहुत सारी चीजों को हमने समझा है, बहुत सारे कंसेप्ट को हमने समझा है। पूरा लेक्चर देखिए, कंसेप्ट को बार-बार देखिए, एक बार लिख के रखिए, ठीक है ना, सब कुछ लिख के रखिए। और मैंने हर बार आपसे ये बोलता हूँ कि पढ़ने का सबसे आसान तरीका है पढ़ाना। किसी को पकड़ के समझाओ तभी आपके कंसेप्ट दिमाग में जाएगा, अदरवाइज कंसेप्ट दिमाग में जाएगा नहीं। और जिसको आगे बढ़ना है तो वो मेरी बात समझेगा, जिसको आगे नहीं बढ़ना है वो नहीं मानेगा। तो बात को समझिए और जैसा मैं बोलता हूँ वैसे प्रैक्टिस कीजिए आप। इसके डीपीपी भी आपको मिल जाएंगे, वीडियो अपलोड हो चुका है, उसके साथ साथ में ऐप के ऊपर जाकर के आप डीपीपी उसके देख लीजिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much. मिलेंगे फिर से एक नए कंसेप्ट के साथ अलग वीडियो में। Thank you so much.